नमस्कार, मैं हूं Anju Pankaj. आप सबको गुड़ी पड़वा और नवरात्र की ढेर सारी शुभकामनाएं। देवी मां की कृपा आप सब पर बनी रहे। लेकिन दूसरी तरफ दिल्ली के कट्टर ईमानदार सीएम Arvind Kejriwal को पहले ही नवरात्र पर जोरदार झटका लगा है दिल्ली हाई कोर्ट से। Arvind Kejriwal ने दिल्ली हाई कोर्ट में जो याचिका दायर की थी, जिसमें उन्होंने ईडी द्वारा उनकी गिरफ्तारी को अवैध बताया था, ये कहा था कि उन्हें गलत तरीके से गिरफ्तार किया गया है, उस याचिका पर दिल्ली हाई कोर्ट ने कुछ देर पहले फैसला सुना दिया है। उस फैसले के मुताबिक Arvind Kejriwal की ईडी द्वारा गिरफ्तारी बिल्कुल सही है, कानून के हिसाब से उनकी गिरफ्तारी की गई है, किसी भी तरीके से उस गिरफ्तारी को अवैध नहीं कहा जा सकता। ईडी के पास पर्याप्त सबूत है Arvind Kejriwal के खिलाफ। इसलिए Arvind Kejriwal का ये मानना कि उन्हें राजनीतिक षड्यंत्र के तहत गिरफ्तार किया गया है, टाइमिंग पर सवाल उठा रहे हैं, ये सरासर गलत है। एक जोरदार झटका ना सिर्फ Arvind Kejriwal को लगा है बल्कि आम आदमी पार्टी को भी लगा है और सीनियर एडवोकेट अभिषेक मनु सिंघवी को भी जोरदार झटका लगा है, क्योंकि इस मामले पर जितनी भी दलीलें अभिषेक मनु सिंघवी की तरफ से Arvind Kejriwal के पक्ष में दिल्ली हाई कोर्ट में रखी गई थी, उन दलीलों में सिर्फ और सिर्फ उन्होंने इस मामले में राजनीतिक तड़का ही लगाया था। Arvind Kejriwal की गिरफ्तारी को राजनीतिक षड्यंत्र बताया था, ये कहा था कि उन्हें लोकसभा चुनाव में प्रचार से दूर रखने के लिए इस वक्त गिरफ्तार किया गया है, जबकि पहला सम्मन तो उनको अक्टूबर में भेजा गया था, तो उनकी गिरफ्तारी पहले क्यों नहीं की गई, अब क्यों की गई। यहां तक आरोप लगाया था कि उनकी पार्टी को, आम आदमी पार्टी को क्रश करने के मकसद से ईडी ने Arvind Kejriwal को गिरफ्तार किया है। ये सारे आरोप अभिषेक मनु सिंघवी ने लगाए थे, लेकिन जस्टिस स्वर्ण कांता शर्मा ने एक एक आरोप का बहुत ही विस्तृत तरीके से जवाब दिया है और ऐसा जवाब दिया है कि इस वक्त अभिषेक मनु सिंघवी की तो बोलती बंद हो चुकी है। तो क्या कुछ हुआ है दिल्ली हाई कोर्ट में आज, क्या कुछ कहा गया है अपने फैसले में दिल्ली हाई कोर्ट की तरफ से, वो आपको बताती हूं। कोर्ट ने कहा कि ये जो बार-बार गवाहों पर सवाल उठाए जा रहे हैं, उन सवालों पर दिल्ली हाई कोर्ट की तरफ से कहा गया कि जो गवाहों की गवाही रिकॉर्ड की जाती है, ये दरअसल एक सौ साल पुराना कानून है, उसके तहत ये गवाही रिकॉर्ड की जाती है। ऐसा नहीं है कि एक साल पहले ये कानून बनाया गया हो और Arvind Kejriwal को फंसाने के लिए इस कानून का ईडी इस्तेमाल कर रही हो। राघव मगुंटा और शरद रेड्डी, इन दोनों के बयानों पर ही सबसे ज्यादा सवाल उठाया जा रहा है आम आदमी पार्टी की तरफ से। बार-बार ही कहा जा रहा है कि पहले उन्होंने Arvind Kejriwal का नाम नहीं लिया, लेकिन जब उन्होंने ईडी के दबाव में आकर Arvind Kejriwal का नाम लिया, उसके बाद उन्हें जमानत भी मिल गई।
तो इसी सवाल पर जवाब देते हुए जस्टिस स्वर्ण कांता शर्मा ने अपने फैसले में कहा कि पीएमएलए के तहत रिकॉर्ड किए गए हैं राघव मगुंटा और शरद रेड्डी के बयान। सरकारी गवाह के लिए के बयान को रिकॉर्ड करने के नियम 100 साल पुराने हैं और ये गवाह सेक्शन 164 के तहत जज के सामने गवाही देता है, यानी कि वहां पर रिकॉर्ड होता है और वहां पर जांच एजेंसी का कोई भी अधिकारी मौजूद नहीं रहता है। ये बात कोर्ट की तरफ से सुनिश्चित की जाती है कि गवाह निडर होकर, निर्भय होकर बिना किसी दबाव में अपना बयान दर्ज करवाए। तो इसलिए सेक्शन 164 के तहत अदालत के सामने, मजिस्ट्रेट के सामने गवाह की गवाही रिकॉर्ड की जाती है जो सरकारी गवाह बनना चाहता है। तो ऐसे में ये कहना कि दबाव में आकर उनके बयान ईडी ने रिकॉर्ड किए हैं, ये सरासर गलत है। और फिर आगे अदालत ने कहा कि सरकारी गवाहों के बयान किस तरह रिकॉर्ड किए गए, इस बात पर शक करना कोर्ट और जज पर एक कलंक की तरह है। उसकी गवाही पर सवाल उठाना अदालत पर सवाल उठाने के समान है। आगे कोर्ट ने क्या कहा वो भी आपको बताती हूं, क्योंकि इस मामले में राजनीति बहुत हो रही है। बार-बार ये सवाल उठाया जा रहा है कि लोकसभा चुनाव के मद्देनजर गिरफ्तार किया गया है Arvind Kejriwal को, टाइमिंग पर सवाल उठाए जा रहे हैं। कहा जा रहा है कि वो लोकसभा के चुनाव में हिस्सा ना ले पाए, चुनाव प्रचार ना कर पाए आम आदमी पार्टी के लिए, इसलिए उन्हें इस वक्त गिरफ्तार किया गया। तो इस मुद्दे पर कोर्ट ने कहा कि ये हम नहीं देखेंगे कि किसने किसको चुनाव लड़ने के लिए टिकट दिया और किसने किसको इलेक्टोरल बॉन्ड दिया। अदालत राजनीति करने का अखाड़ा नहीं है, क्योंकि ये बात भी बार-बार कही जा रही थी कि bjp को बहुत से शराब कारोबारियों ने इलेक्टोरल बॉन्ड दिए हैं, इसलिए उन्हें जमानत मिल गई, उन्हें सरकारी गवाह बना लिया गया। ये तमाम बातें Arvind Kejriwal के वकील की तरफ से दिल्ली हाई कोर्ट में रखी गई थी। इसीलिए कोर्ट ने साफ किया कि किसने किसको चुनाव लड़ने के लिए टिकट दिया, किसने किसको इलेक्टोरल बॉन्ड दिया, इससे कोर्ट का कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि अदालत जो है वो सबूतों के आधार पर चलती है। जो सबूत ईडी की तरफ से Arvind Kejriwal के खिलाफ दिल्ली हाई कोर्ट में रखे गए हैं, कोर्ट सिर्फ उनकी बात कर रहा है, उन तथ्यों पर कोर्ट चल रहा है। आगे कोर्ट ने कहा कि Arvind Kejriwal के खिलाफ ईडी के पास पुख्ता सबूत है। जो सबूत ईडी ने अब तक इकट्ठा किए हैं वो साफ दिखाते हैं कि Arvind Kejriwal शराब घोटाले की साजिश में शामिल थे। आपको याद होगा अभी करीब करीब एक हफ्ता पहले इसी तरह की बातें kkavitha की तरफ से भी कही गई थी। kkavitha को जब गिरफ्तार किया था ईडी ने, उसके बाद उन्होंने अपने बयान में कहा था ईडी के सामने कि उन्होंने सिसोदिया और केजरीवाल के साथ मिलकर साजिश रची थी। 100 करोड़ रुपए Arvind Kejriwal और सिसोदिया को दिए थे ताकि नई आबकारी पॉलिसी में उनके हिसाब से बदलाव किया जा सके।
तो उसी साजिश की बात यहाँ पर कोर्ट भी कर रहा है। कोर्ट कह रहा है कि उनके पास जो सबूत रखे गए हैं ईडी की तरफ से, वो साफ दिखाते हैं कि Arvind Kejriwal शराब घोटाले की साजिश में शामिल थे। ईडी ने यह भी खुलासा किया कि केजरीवाल आम आदमी पार्टी के संयोजक के तौर पर भी इस घोटाले में शामिल थे। तो यहाँ पर तो Arvind Kejriwal को अपने उस सवाल का जवाब मिल गया होगा। आपको याद होगा Arvind Kejriwal लगातार ये सवाल उठाते आए हैं कि ईडी उन्हें जो सम्मन भेज रही है वो किस नाते भेज रही है। पहले सम्मन से ही Arvind Kejriwal ने ये राग अलापना शुरू कर दिया था कि उन्हें दिल्ली के सीएम होने के नाते बुलाया जा रहा है, आम आदमी पार्टी के संयोजक होने के नाते बुलाया जा रहा है, गवाह के तौर पर बुलाया जा रहा है या फिर आरोपी के तौर पर। तो दिल्ली हाई कोर्ट में भी जस्टिस स्वर्ण कांता शर्मा ने साफ कर दिया है कि ईडी के सबूत ये बताते हैं कि Arvind Kejriwal आम आदमी पार्टी के संयोजक के तौर पर भी इस शराब घोटाले में शामिल थे। तो अब तो कोई शक शुबा Arvind Kejriwal के मन में भी नहीं रहना चाहिए, उन्हें समझ में आ जाना चाहिए कि इस पूरे घोटाले में बेनिफिशियरी आम आदमी पार्टी है। जितना भी पैसा मिला है वो आम आदमी पार्टी को मिला है और आम आदमी पार्टी ने उस पैसे का इस्तेमाल विधानसभा चुनाव में किया है जो चार राज्यों में हुए थे, जिनमें गोवा के विधानसभा चुनाव का सबसे ज्यादा जिक्र हो रहा है, लेकिन गुजरात में भी, पंजाब में भी और हिमाचल प्रदेश में भी उस पैसे का इस्तेमाल हुआ है। तो आगे कोर्ट ने क्या कहा वो भी आपको बताती हूं। दरअसल केजरीवाल ने यह भी दावा किया था कि उनसे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए पूछताछ करे ईडी की टीम। तो कोर्ट ने उनकी इस मांग को सिरे से खारिज करते हुए साफ कहा कि आरोपी तय नहीं करेगा कि जांच किस तरह से की जाए, जांच आरोपी की सुविधा के मुताबिक नहीं की जा सकती है। तो Arvind Kejriwal को यहां पर समझ में आ गया होगा कि वो आम आदमी है, दिल्ली के सीएम भले ही हो, लेकिन अदालत की नजर में, कानून की नजर में वो आम आदमी है और वो तय नहीं करेंगे कि ईडी किस तरह से इस मामले में उनसे पूछताछ करे। क्योंकि Arvind Kejriwal ने कोर्ट में ये याचिका भी लगाई थी कि उनसे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए पूछताछ की जा सकती है, वो अवेलेबल रहेंगे, वो बहुत सारे और राजनीतिक कामों में व्यस्त रहते हैं। तो कोर्ट ने साफ कह दिया कि आरोपी की सुविधा के मुताबिक जांच नहीं करती है जांच एजेंसी, वो अपने हिसाब से जांच करती है। इसलिए जांच एजेंसी को जब लगा कि Arvind Kejriwal के खिलाफ पुख्ता सबूत उनके पास आ गए हैं तो उन्होंने Arvind Kejriwal को गिरफ्तार कर लिया। ये आरोपी तय नहीं करेगा कि उसे अक्टूबर में गिरफ्तार क्यों नहीं किया गया, नवंबर में गिरफ्तार क्यों नहीं किया गया, अब क्यों गिरफ्तार किया जा रहा है जब लोकसभा चुनाव सिर पर है। तो इन सारी बातों का जवाब दिल्ली हाई कोर्ट ने दे दिया कि Arvind Kejriwal तय नहीं करेंगे कि ईडी की टीम उनसे किस तरह से पूछताछ करे। आगे कोर्ट ने क्या कहा वो भी आपको बताती हूं।
दरअसल केजरीवाल ने ईडी की गिरफ्तारी पर यह कहकर सवाल उठाया था कि चुनावी मौसम में गिरफ्तारी की गई है ताकि वो चुनाव प्रचार से दूर रहे, और अभिषेक मनु सिंघवी की तरफ से भी कोर्ट में कहा गया था कि इस तरह से उनकी पार्टी को, आम आदमी पार्टी को क्रश करने की साजिश हो रही है। तो इस पर दिल्ली हाई कोर्ट ने साफ कहा कि गिरफ्तारी और रिमांड की जांच कानून के हिसाब से होती है, ना कि चुनाव की टाइमिंग को देखकर। और किसी भी आदमी के लिए भले ही वो मुख्यमंत्री ही क्यों ना हो, विशेष सुविधा नहीं दी जा सकती है। Arvind Kejriwal दरअसल यही तो कोशिश कर रहे हैं कि वो तो दिल्ली के कट्टर ईमानदार सीएम है, तिहाड़ जेल से सरकार चलाएंगे, जांच एजेंसी को उनके हिसाब से चलना चाहिए, उनको अंदर से सरकार चलानी है, इसलिए विशेष सुविधाएं दी जाए। तो कोर्ट ने साफ कह दिया कि कोई मुख्यमंत्री क्यों ना हो, कानून की नजर में वो बिल्कुल बराबर है और उसे विशेष सुविधा नहीं दी जा सकती है। Arvind Kejriwal के लिए ये अपने आप में एक जोरदार झटका इसलिए भी है क्योंकि Arvind Kejriwal अभी भी क्यों बैठे हुए हैं सीएम की कुर्सी पर? वो इसीलिए बैठे हुए हैं ताकि वो ये बातें कह सकें कि वो तो सीएम है, उनको तो बहुत सारे और काम है। आप देखिए ना, राउज एवेन्यू कोर्ट में जब ये कहा गया था कि Arvind Kejriwal एक बहुत बड़ा खुलासा करने वाले हैं, तो उन्होंने जब जज से परमिशन लेकर अपनी बात कोर्ट के सामने रखी थी तो क्या कहा था? यही तो कहा था कि वो एक सीएम है और एक सिटिंग सीएम को क्या चार लोगों की गवाही के आधार पर गिरफ्तार किया जा सकता है? तो उस वक्त भी कोर्ट ने कहा था कि वो सीएम भले ही होंगे लेकिन कानून की नजर में एक आम आदमी है और नियम कायदे कानून की नजर में सबके लिए एक जैसे ही है, वो आम आदमी ही है। और ये हाल है उन Arvind Kejriwal का जिनकी पार्टी का नाम ही आम आदमी पार्टी है, जो सिर पर मफलर बांधकर घूमा करते थे ताकि आम आदमी जैसे दिखे। उनकी तरफ से आपको याद होगा जब ईडी ने additional chief metropolitan magistrate Divya Malhotra की अदालत में Arvind Kejriwal की शिकायत लगाई थी कि वो तीन-तीन सम्मन पर हाजिर नहीं हुए हैं, तो उसके बाद जब उनके वकील वहां पर पहुंचे थे तो उन्होंने क्या कहा था कि Arvind Kejriwal तो बहुत ही आम आदमी है, वो तो पैंट शर्ट पहनते हैं और शर्ट भी पैंट से बाहर रखते हैं, इसलिए आम आदमी है। जिंदगी में उन्होंने कभी सूट नहीं पहना, इसलिए वो आम आदमी है। और साथ ही साथ ये भी कहा था कि उन्होंने तो जूते भी नहीं पहने, वो तो चप्पल और सैंडल पहनते हैं, इसलिए आम आदमी है। तो आप जरा सोचिए कि आम आदमी की डेफिनेशन Arvind Kejriwal और उनकी पार्टी की नजर में क्या है, और इसी तरीके से उनका बचाव उनके वकील कोर्ट में भी कर रहे हैं। तो अब आगे कोर्ट ने यह भी साफ कह दिया कि जो अदालत है वो सबूतों पर चलती है। जस्टिस स्वर्ण कांता शर्मा ने कहा कि जज कानून से बंधे हैं, ना कि राजनीति से। कोर्ट के फैसले कानूनी सिद्धांतों पर दिए जाते हैं, राजनीतिक सुझावों पर नहीं। कोर्ट राजनीति की दुनिया में दखल नहीं देता है। ये सारी बातें दिल्ली हाई कोर्ट ने अपने फैसले में कही हैं और ये भी कहा कि जो लोग जो सरकारी गवाह हैं उन पर अगर सवाल उठा रहे हैं तो उनको जाकर ट्रायल कोर्ट में जब ये मामला चलेगा उस वक्त वो अपनी बातें करें। दिल्ली हाई कोर्ट ट्रायल कोर्ट के मामले में तो दखल नहीं दे सकता, तो जब ट्रायल कोर्ट में इस मामले पर सुनवाई होगी उस वक्त ही बातें की जाए। और साथ ही साथ दिल्ली हाई कोर्ट ने ये भी कहा कि Arvind Kejriwal ने नौ नौ सम्मन का जवाब नहीं दिया, यानी कि शराब घोटाले की जांच पड़ताल को लटकाया, देरी की उस पूरे मामले में। ऐसे में जो लोग शराब घोटाले के आरोपों के तहत अभी भी तिहाड़ जेल में बंद हैं, उनके साथ भी नाइंसाफी की है Arvind Kejriwal ने। और तो और Arvind Kejriwal के लिए सबसे बड़ी आफत तो यह है कि जो 45 करोड़ रुपए गोवा विधानसभा चुनाव के लिए इस्तेमाल हुए हैं, गोवा में आम आदमी पार्टी के जो सह प्रभारी हैं चुनाव के दुर्गेश पाठक, उनसे भी एक दिन पहले ईडी ने पूछताछ की है, करीब करीब छह घंटे पूछताछ हुई है। आतिशी सिंह, भले ही उन्हें अभी ईडी नहीं बुला रही है पूछताछ के लिए, लेकिन वो गोवा विधानसभा चुनाव के दौरान आम आदमी पार्टी की प्रभारी थी, तो देर सवेर उनका नंबर भी आएगा। और विभव कुमार Arvind Kejriwal के निजी सचिव, जिनका नाम दिल्ली जल बोर्ड घोटाले में भी सामने आ चुका है, उनसे भी ईडी ने पूछताछ की है और उनसे भी कई अहम जानकारियां ईडी को मिली हैं। और साथ ही साथ गोवा विधानसभा चुनाव में जो आम आदमी पार्टी की तरफ से उम्मीदवार खड़े किए गए थे, उनमें से पंद्रह ऐसे उम्मीदवार हैं जिन्होंने ईडी की टीम को पूछताछ के दौरान ये बताया है कि उन्हें कैश में पैसा दिया गया था। तो सवाल ये उठता है कि जो पैसा कैश में उन्हें दिया गया था, आखिर उसका सोर्स क्या है, कहां से वो पैसा आया? और वहां पर जितने भी वेंडर्स हैं जिन्होंने आम आदमी पार्टी के प्रचार के लिए काम किया, उन सबको भी पैसा कैश में दिया गया है और उन सबकी गवाहियां भी ईडी के पास हैं। तो Arvind Kejriwal को यही तो दिल्ली हाईकोर्ट की तरफ से कहा गया कि पर्याप्त सबूत ईडी के पास Arvind Kejriwal के खिलाफ है और उन्हीं सबूतों के आधार पर ये गिरफ्तारी की गई है, इसलिए इस गिरफ्तारी को अवैध नहीं कहा जा सकता। और अब सबसे अहम बात यह है कि Arvind Kejriwal की तरफ से ये कहा जा रहा है कि वो दिल्ली हाई कोर्ट के बाद supreme court जाने वाले हैं। दिल्ली हाई कोर्ट ने उनकी इस याचिका को खारिज किया है तो वो supreme court जाएंगे। और इससे पहले भी आपको याद दिला दूं, 21 मार्च को जब Arvind Kejriwal को देर शाम ईडी ने गिरफ्तार किया था, तो उस वक्त भी आधी रात को Arvind Kejriwal की लीगल टीम supreme court गई थी। अगले दिन 22 मार्च को इस मामले को मेंशन किया गया था और chief justice D Y Chandrachud ने कहा था कि जस्टिस संजीव खन्ना की अदालत जो पहले से शराब घोटाले से जुड़े मामले की सुनवाई करती आ रही है, वही बेंच Arvind Kejriwal के मामले की भी सुनवाई करेगी।
ये सुनने के तुरंत बाद Arvind Kejriwal के लीगल टीम की तरफ से सुनवाई के मामले की याचिका को वापस ले लिया गया था, विड्रॉ कर लिया गया था। तो सवाल तो ये तब भी उठा था कि आखिर जस्टिस संजीव खन्ना का नाम सुनते ही अभिषेक मनु सिंघवी ने Arvind Kejriwal की याचिका को supreme court से विड्रॉ क्यों किया था। अब फिर से अगर वो supreme court जाते हैं तो ये मामला जस्टिस संजीव खन्ना की अदालत में ही आएगा, क्योंकि अभी तक शराब घोटाले से जुड़े सारे मामलों की सुनवाई वही कर रहे हैं। अभिषेक मनु सिंघवी manish sisodia का मामला भी उन्हीं की अदालत में लड़ रहे थे। सिसोदिया की जमानत याचिका को भी जस्टिस संजीव खन्ना की बेंच ने ही खारिज किया है। जस्टिस संजीव खन्ना की बेंच में ही कहा गया था कि अगर पैसा नहीं मिला है और पैसा आम आदमी पार्टी ने खर्च कर दिया है तो फिर आम आदमी पार्टी को पार्टी क्यों नहीं बनाया ईडी और सीबीआई ने। उसके बाद ही ईडी ने Arvind Kejriwal की पार्टी आम आदमी पार्टी को पार्टी बनाया था इस मामले में, क्योंकि बेनिफिशियरी फायदा आम आदमी पार्टी को ही हुआ है। और इसीलिए आज जस्टिस स्वर्ण कांता शर्मा ने भी कहा कि Arvind Kejriwal ने पूरी भूमिका निभाई है शराब घोटाले में, आम आदमी पार्टी के संयोजक के तौर पर भी वो इस घोटाले में शामिल हैं। तो अब देखना दिलचस्प होगा कि कब Arvind Kejriwal याचिका लेकर supreme court जाते हैं और वहां पर क्या कुछ होता है। लेकिन फिलहाल इतना तय है कि आम आदमी पार्टी में खलबली मची हुई है। सवाल जिस तरह से सौरभ भारद्वाज प्रेस कॉन्फ्रेंस में गवाहों को लेकर अब भी उठा रहे हैं, अब भी आरोप लगा रहे हैं कि ईडी की टीम ने गवाहों के साथ मार पिटाई की, तो सवाल तो फिर यही है ना कि अगर उनके पास सबूत है कि ईडी की टीम ने मार पिटाई की तो वो अदालत क्यों नहीं जाते हैं? मीडिया के सामने बैठकर इस तरह के आरोप ईडी पर क्यों लगा रहे हैं? इसी तरह के आरोप आपको याद होगा आतिशी सिंह ने भी लगाए थे, तब ईडी ने उन्हें जवाब भी दिया था और ये कहा था कि उनके खिलाफ अलग से मामला चलाया जाएगा। तो जो बातें सौरभ भारद्वाज अभी थोड़ी देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह रहे थे, उनके खिलाफ भी कानूनी शिकंजा कस सकता है। और फिर सबसे अहम बात तो यह है कि आतिशी सिंह और सौरभ भारद्वाज का नाम तो खुद Arvind Kejriwal ने ईडी के सामने लिया है। उन्होंने साफ-साफ कहा है कि विजय नायर जो दलाल का काम कर रहा था साउथ लॉबी के बीच में और आम आदमी पार्टी के बीच में, वो आतिशी सिंह और सौरभ भारद्वाज को रिपोर्ट करता था। तो देर सवेर सौरभ भारद्वाज का नंबर भी लगने वाला है, आतिशी सिंह का नंबर भी लगने वाला है। लेकिन फिलहाल देखना दिलचस्प होगा कि Arvind Kejriwal supreme court कब जाते हैं और वहां पर क्या होता है, वहां पर उनको राहत मिलती है या उनकी आफत और बढ़ती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो कृपया इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरे चैनल को अपना पूरा समर्थन दें। ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, भारत माता की जय हो, वंदे मातरम और जय श्री राम।